अस्सलाम वालेकुम नमस्ते दोस्तों, Naazma best cooking channel में आज ban raha hai बिना पानी के pani puri। सच में दोस्तों बहुत testi बनता है, मेरे तरीके से इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। पांच सूखे लाल मिर्च कढ़ाई में डाल देते हैं, तीन लहसुन का कलिया, दो चम्मच साबुन धनिया, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच काली मिर्च। इन सभी मसाले को हम हल्का सा भूनेंगे। और दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करिएगा। मसाले को हल्का सा भून लिए हूँ, ये देखिए। इसे हम ठंडा करके बारीक पीस लेते हैं। आप चाहे तो इसमें नमक डाल के पीस लीजिएगा और बिना नमक के भी इसे पीस सकते हैं। तो मसाले को हम साइड में रखेंगे हल्का ठंडा होने के लिए। उसी कढ़ाई में हम तेल डालेंगे और बहुत कम तेल भी लगता है, ज़्यादा तेल भी नहीं लगता है। ये देखिए तेल गरम हो गया है। और यहाँ पर मैं रेडीमेड pani puri ली हूँ, तो पांच पीस इसमें तेल में डाल देते हैं। और ये देखिए बहुत जल्दी ये फ्राई हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और इसकी खासियत बात यह है कि ये बहुत कम तेल में भी फ्राई होता है। ये देखिए कितना अच्छा फूला फूला pani puri बनकर हो गया है तैयार। बाकी हम pani puri को इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। और दोस्तों फिर से बोल रही हूँ, अभी तक चैनल को नहीं subscribe किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। ये देखिए pani puri को मैं इस तरह हल्का सा फ्राई कर ली हूँ। इसका कलर ज़्यादा नहीं डार्क करना है, हल्का सा ब्राउन करना है। तो ये देखिए ये इस तरह हल्का सा ब्राउन हो गया है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। बाकी भी pani puri को हम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। ये लास्ट है तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। अब आपको मैं दिखा देती हूँ कितना सारा pani puri फ्राई हो गया है। ये देखिए, तो अब मसाला भी इधर हल्का सा ठंडा हो गया तो मैं मिक्सी जार में रख ली हूँ खड़े मसाले को। थोड़ा सा नमक डाल के इसे हम बारीक पीस लेते हैं। ये देखिए मैंने इसका इस तरह पाउडर बना ली हूँ। और ये मसाला आप भरुआ करेले में या भुजिया करेले में या भरुआ भिंडी या भरुआ बैगन या pani puri में ये मसाला यूज कर सकते हैं। बहुत से recipe में ये मसाला यूज होता है। आप इस तरह बनाकर रखिएगा, साल भर खराब नहीं होता है। दो आलू मैं पहले से उबाल के रख ली थी। आलू को मैं हाथ से बारीक कर ली हूँ। आलू में हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटे हुए हरे मिर्च डालेंगे। तीखे के हिसाब से आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें हम ये भुने मसाला पाउडर डालेंगे डेढ़ चम्मच। अब हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक। सेंधा नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आधा चम्मच डाल देते हैं।
आधा चम्मच इसमें हम चाट मसाला डालेंगे। और अभी तक वीडियो को नहीं लाइक किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आलू और सभी मसाले को अच्छे से देखिए मैंने मिक्स कर ली हूँ। अब आलू को हम निकाल लेते हैं छोटी सी कटोरी में। आपको जितना खाना पसंद है उतना ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह सभी को निकाल लिए हूँ। मैं बता दूँ, ये देखिए aloo masala बनाई हूँ, जो ये बिल्कुल बिहारी स्टाइल है। ये बहुत टेस्टी लगता है। साथ में हरी चटनी है, ये तीखी वाली हरी चटनी है। भुने मसाला है, इससे pani puri में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा। मीठी चटनी है, पूड़ी है, यानी कि golgappa है। तो इस तरह बिल्कुल सिंपल तरीके से दोस्तों golgappa बनाएं, बहुत टेस्टी लगता है। देखिए कितना सारा golgappa मैं फ्राई करी हूँ। पूरे परिवार के लिए मैं यहाँ पर golgappa बनाई हूँ। तो आप भी दोस्तों इस तरह घर पर बनाकर खाएं, बाजार से लाने की ज़रूरत नहीं। और ये बहुत क्रिस्पी बनता है। तो मैंने यहाँ पर जितना मुझे चाहिए उतना मैं निकाल ली हूँ आपको दिखाने के लिए। गोलगप्पे में मैं आलू से अच्छे से भर दी हूँ। अब आप अगर मीठा खाना पसंद करते हैं तो मीठी चटनी डालिएगा। अगर तीखा चटपटा खाना पसंद करते हैं तो हरी चटनी डाल के खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। सच में दोस्तों मेरे तरीके से इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा। बिना पानी के pani puri बहुत टेस्टी लगता है। तो है ना बिल्कुल आसान रेसिपी, खाने में बहुत टेस्टी और बनाना भी बहुत आसान। ऊपर से ये भुने मसाले का पाउडर थोड़ा थोड़ा डाल दीजिएगा। मुझे तो जितना ये pani puri अच्छा लगता है ना, उतना मुझे pani puri वाला pani puri नहीं अच्छा लगता है। तो ये golgappa ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में बहुत टेस्टी लगता है, छोटे बड़े को सभी को पसंद आता है। मार्केट वाला भी खाना भूल जाएंगे, इतना ये टेस्टी बनता है। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को नहीं लाइक किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। इसी तरह नई नई वीडियो देखने के लिए mere channel को subscribe करिएगा। मिलते अगले वीडियो में।